अन्तस्योग में आपका स्वागत है आज की वीडियो में हम आपको पावर योगा की कुछ खास थ्री एक्सराइस बताएंगी दरसल आपकी बोडी शेप के अकॉर्डिंग इसमें आपको अलग-अलग टिप्स बताए जाते हैं पहला पोस दोनों हाथ नमशकार की मुद्रा में सांस को बाहर निकालते हुए अपोजिट कोहनी को पैर के घुटने से लगाते हुए एक हाथ को उपर से निकाल लिए दूसरे हाथ को पैर के नीची से निकालते हुए दोनों हाथों को आपस में मिला लीजिए अगर आपकी कमर का मोटापा जादा है और आप हाथों को नहीं पकड़ पा रहे तो हाथों को कमर पर ही रख लीजिए एक बार फिर से देख लीजिए दोनों हाथ नमशकार के मुद्रा में दूसरी द्रक चुक चाहिए, सांस बाहर, कोनी को गुट्टे से छूते हुए बहुती बढ़िया पोज, पूरी बोड़ी की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, इंच लॉस के लिए, वेट लॉस के लिए दूसरा महत पुन पोज, बादं गुष्ट नासा स्पर्शासन पैर के अंगुठी से नाग को स्पर्श करते हुए घैरा सांस, दूसरी द्रफ से सांस को बाहर निकालते हुए, जुख जाए नीचे एक पैर को गुटने से मोरते हुए, हातों के बलबर, पूरी शिरीर का भार लेते हुए दोनों द्रफ से फाइफ फाइफ टाइम्स, अपनी शम्तानु सारिस का भ्यास ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव करने के साथ साथ क्लोइंग स्किन के लिए फैशल योगा शरीर की रोध प्रतिरोधात्मक शम्ता को बढ़ाने के लिए शरीर से समंदित अनेक बीमारी को दूर करने के लिए पादाम गुष्ट नासा सुपर्शासन नेक्स्ट है कपोधासन पीजन पोस यह आपके शरीर से अंचाही चर्पी को हटाने में बहुत मदद करता है इससे आपकी कमर, थाइस और पैरों का फैट्स कम होता है पीछवले पैर को आगे लाते हुए लगा जाए अर्दुमस्सी इंद्रासन डाइबटेस, मुटापा, मदुमे जैसे बीमारियों से चुटकारा पाने के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट असन एक बार फिर से देख लीजी यह आसन पैट की चर्वी कम करने और शरीर को सुगावल बनाने में बहुत ही साहय इसके अलावा साथ-साथ अस्तमा और श्वास समंदी अन्य बिमारियों से बचाव के लिए यह आसन किया जाना चाहिए इसे करने से शरीर में रग्त का संचार अच्छा होता है क्योंकि इसमें थाइज, एडी, जॉइंट, जेस्ट और पेट सभी अंगों पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है एक वहत्वून साथानी प्रेडनेंसी अपिरियर्ज के दौरान इस आसन का भ्यास नहीं करना चाहिए इसके लावर यदि आपके दखनों में किसी प्रकार की समस्या है तो इस आसन का भ्यास आपना करें देखते रहें, मुस्कुराते रहें अन्तस्यों ऐसी ही जानकारियों के लिए जुड़े रहें अन्तस्यों कर दो अन्तस्यों चीच्छार का भ्यास अन्तस्यों कि दूरान इस आसमें